नमस्ते जी स्वागत है आपका तेयर सिवस्वे मैं नाम है अमित तो इस हिस्टॉरिक डे पे आप सभी को बहुत धेड़ सारी बधाई वो सभी लोग जो आयो के सामने खड़े थे चार दिन तक इस पूरे कैमपेइन को लीड किये हैं वहां खड़े रहे हैं फिसिकल प्रिज से इस पूरे प्रोसेस से जुड़े रहे हैं चाहे वो ट्विटर कैमपेइन हो चाहे वो अलग-लग लोगों को टैक करना हो ट्विटर पे चाहे वो अलग-लग मीडिया हाउस तक पहुचना हो और अपनी बात को रखना हो आप सभी लोग को हार्दिक बधाई कि आपने लिया है यह इतना आसान तो नहीं था स्टुडेंट प्रोटेस्ट करना कभी आसान नहीं होता क्योंकि सबसे इजी टार्गेट होते हैं और सबसे वीग प्रेशर ग्रूप होता है काइंड अगर माना जाय तो क्योंकि अगर स्टुडेंट कॉलेज में हैं तो स्टॉंग प् जरना है तब थोड़ी चीज़ें टफ हो जाती है लेकिन उन सारी चीज़ों को वो सारी adverse situations को आपने बहुत ही अच्छे से deal किया जा कहने के लिए तो 4 दिन है कोई सुनेगा आसे 4 साल बाद 5 साल बाद कि 4 दिन प्रोटेस्ट चला तो लोग को लगए बहुत बड़ी चीज़ नहीं होती है लेकिन कौन कर रहा था किसका background involved था उसमें क्या चीज़े stake पे थी आप समझेए stake पे क्या-क्या था ये important चीज़ है आप farmers protest को compare कई लोग बोलेंगे कि farmers protest या फिर कोई और तरह के लोग है न वो लोग का stake बहुत कुछ नहीं था लेकिन आपका पूरा career involved था बहुत धेर साए लोगों को जो LIU है या पुलिस है मैंने सुनने मारा था कि घर पे भी पहुची थी और प्रशाइस कर रही थी कि इस तरह के protest से ना involved हो तो वो भी चीज़ें बहुत कुछ था involved आपका खुद का carrier ये ध्यान रखा जाए कि policing अब कितनी change हो चुकी है पुलिसिंग अब change हो चुकी है इस तरह से कि अलग-अलग तईके किसे आपको pressure create किया सकता है CCTV camera footage हैं, drones हैं, drones footage हैं, आपके LIU के पास camera है और दोस्तिंग आराम से कुछ जाते हैं और वो चीज़ यूज़ भी की गई आज सबसे ज़्यादा यूज की गई, आज सबसे ज़्यादा परशान किया गया, आज सबसे ज़्यादा प्रशान किया गया, आज सबसे ज़्यादा तोड़ने की कोशिश की गई, और अलग-लग तरीके से, पर आप सभी लोग खड़े रहे, डटे रहे, और अपनी बात को मन की लिए अलग-लग माध hijyam का यूस किया क्या चाह büy लगका हो च्छाब लड़की हो कोई चीज सामनें निया हैयiban कोह योगाष क्रीड सामनें नियाया आप सभी ने एक जूट और जो चीज लिए धिखाई है वो आगे के लिएट की हैं ना सिर्फ इस Deans movement ना सिफ कॉम्मुटिटेव ग्जाम के लिए इर्रस्पेटिव आफ इश्वकि किया है छिए जीज बहुत ही IMPORTANT रही और जिस तरह से प्रोटेश्ट शाम को अधर हमकी इवेंट जैसे टौन अउट हो रहे थे वहाई इंट्रेस्टिंग हो गया थेए लास्ट में आके सचीव जी आए आपके यूपी पीसी के डियम साहब आए अल्हाबाद के प्याग राज माप कीजेगा और फिर सीपी तरुन गाबा जी भी आए और उन्होंने अपनी बात कम्मिलिकेट की और उन्होंने बताया की कि जो normalization है वो process अब involved नहीं रहेगा यूपी पीसीस में यूपी पीसीस एक दिन में कराया जाएगा एक shift में कराया जाएगा और साथी साथ उन्होंने एक information आट की कि आरो ए आरो प्रिलिम्स जो है उसको करवाने के लिए हमें कमिटी करत करेंगे उस कमिटी वो जो कमिटी है वो study करेगी सारी चीजों को सारे एंगल्स को और उसके बाद जब वो recommendation दे दी तब हम decide करेंगे क्या करना है उसके साथ examination के साथ तब तक के लिए अनिशित कालीन वो exam टाल दिया गया है अब जब exam जब यह जितना भी announcement हो गया शाम को जब हमें यह मालूं चल गया कि UPPCS जो examination है उसमें normalization नहीं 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 लेकिन उसके साथ ही Pandora box खुल गया अब इसको यह कहना सही रहेगा कि नहीं कि यह जीत हुई है कितनी जीत हुई है तो एक आधी जीत हुई है कहलीजे जिस दो examination के लिए protest involved था एक आरो यारो दुछरा UPPCS लेकिन एक में ही government और कहलीजे UPPCS मानी है UPPCS मानी है कि UPPCS prelims में normalization नहीं होगा उसी के साथ यह notice भी आया notice देखने लाग इंटरस्टिंग चीज यह है कि इसमें कहीं भी यह तो बोला गया है कि एक shift में होगा लेकिन कहीं भी notice में यह नहीं बोला गया है कि examination postpone हो रहा है तो यह भी बड़ा ambiguous situation पर छोड़ दिया है जिदने लोगोंने भी आये थे बाहर है ना जो government को represent कर रहे थे आ कि लिए उन्हें यह तर्क दिया है कि modern टेलनाक्स जंता involved है तो इसको जिस तरह से हमें अच्छे से करवाना पारदर्शिता गुर्धर्मिता सुच्ता पुरुढंग से कराने के लिए हमें सारे processes को सारे तत्यों का समयकित अनुसंधान विचलेशण करने हे तू समिती गठत पोस्पोन किया जाता है यह ना मलब यह नहीं बोला कब कब तक के लिए लेकिन बोला पोस्पोन किया है लेकिन नोटिस में नहीं दिया ठीक देर शाम एक और नोटिस आई यह नोटिस थी एम देवराज जो की कार्मिक के ACS हैं उन्होंने बोला कि जो जून के टाइम पे ए यानि बस एक UP pieces prelims है जिसमें one shift में examination होगा यह देखिएगा धान से अभी किसी और examination के लिए यह exception नहीं create किया गया है तो यह साशन आदेश का यह exception create किया गया है M. देवराजदी बड़े ही खतरनाक IS officer है बहुत strict बहुत ही कह लीजे अपना एक नाम create किया है उसके बहुत करेंगे लेकिन तीन notices आई हमारे सामने अब इससे हम कह लीजे summarize क्या करें पूरे चीज को चार दिन बाद जो हमारे सामने आ रखा है उसको हम क्या summarize कर सकते हैं most importantly यह चीज है मतलब कुछ निकला है कि नहीं निकला है substantial तो उसके बारे हम बात करते हैं तो substantial अगर हम बात करें समराजेशन की बात करें तो सबसे बड़ी चीज जो सबकी डिमांड थी और सब लोग ये भी कह रहे थे दोंद था ये था आपस में विचारों को आदोंद था आपस में लोग बड़ाई जगड़ा भी कर रहे थे उनलाइन प्रेटफॉर्म पे एग्जामिनेशन कब होना चाहिए आठ को होना चाहिए या किस डेट पे कई लोग March F.L बोले थे कई लोग ये बोले थे कि भाई जो लोग प्रोटेस्ट में बैठे हुए हैं जो लोग प्रोटेस्ट में बैठे हुए हैं उनका भी समय काफी खराब हो रहा है तो अट लीस्ट दो से तीन वीक का समय मिलना चाहिए जो प्रोटेस्ट में बैठे हुए हैं कुछ लोग का कहना था कि नहीं नहीं भाई इतनी जल्दी तो नहीं होना चाहिए और March अपर जाना चाहिए कुछ लोग 8 December के लिए भी ओके थे लेकिन सब एक सेन पेज़ पे ये थे कि Normalization नहीं होना चाहिए किसी भी तरह से ठीक है वो बहुत Discirmatory Process है तो वो जीत है ये जीत बहुत बड़ी जीत है कि इतनी बड़ी भरती जो हजार के आसपा सीटे आ रही हैं उसमें Normalization नहीं होगा और Level Playing फील मिलेगा आपको वो एक्जाम में अपियर करने पे ठीक लेकिन इसी के साथ ही एक और कह लीजे कि Pandora Boxes का कि एक Collection खुल चुका है कि उन्हेंने बोला कि हम जैसे ही आपको कुछ देर में या कुछ दिन में सूचित करेंगे कि कब examination होने वाला है तो हमारे पास कोई confirmation नहीं है कि UP pieces problems कब होने वाला है Pandora Box ये खुल गया कि वहाँ जितनी भी बाते हो रही थी DM साब बोल ले थे सचिव जी बोल ले थे उसमें clarity कहां खो जाजा जाए उसमें कि इसमें loopholes भी तो है कई उसमें gaps भी तो है कोशन के लिए कि वो ये examination 8 December को हो रहा है कि 22 तेईस को जो date रखी गई थी आरो यारो और कुछ लोग जो और भी बुद्ध जी भी लोग हैं वो लोग कह रहे हैं कि ये March या April में जाने की उमीद है तो ये फिर से Pandora Box खुल गया है गौर्मेंट इसमें बहुत जो least कर सकती थी वो ये बोल सकती थी कि हम फला फला टाइम फ्रेम में कराने की कोशिश कर रहे हैं इतना बोल सकती थी और फिर further notice या फिर Monday को या फिर Tuesday को जब भी वो office खुलता उनका तो उस further communicate करते notice के द्वारा लेकिन कुछ नहीं है हुआ ऐसा ठीक दूसरी चीज ये है कि अगर ये चीज confirm नहीं है तो आप क् इतने जिन जो खराब गए हैं तो आप टोटली one target करके आप भी PSC को target करो ये भी plan हो सकता है लेकिन नहीं नहीं आपको कहीं का नहीं छोड़ा जाएगा क्योंकि आपने गलती कर ली UPPSC को देने की सोच लिए आपने तो इतना मतलब वाही हात पना कहां से आ सकता है मुझ कर रहे हो क्या उनके साथ आप ये दिखाना चाहते हो क्या कि तुमने हमें रोट पे खड़ा कर दिया तो हम तुमको परशान करके दिखाएंगे या फिर आप slogans का बदला ले रहे हो किस चीज का बदला ले रहे हो क्या है ये कुछ कहीं से भी कोशन डील हो रहा है कुछ ची के लिए ये golden opportunity होती है कि आरो यारो का problems clear करें या फिर आरो यारो का examination clear करें और वो एक अच्छी respectable post पाएं जिसकी location अच्छी है लेकिन ये government या फिर कह लीजे commission इसकी चीज के लिए अभी तयार नहीं है कि इसको एक दिन में होने दिया जाएगा तो उसके लिए अभी committee बनें के recommendation आएगी फिर उसको देखा जाएगा कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए यानि ये फिर से एक आंदोलन खोज रहे हैं आरो यारो वालों से अलग से हैना अभी के लिए diffuse करने के लिए इन्होंने अलग लग दे दिया तो हो सकता है दोनों मलब इनका ये था कि द comment में हो रहा है ये जान लीजे राइट अब मेरे साइट से जो अब क्या बात कर सकते हैं कि अगले कुस दुनों में क्या करें मतलब क्या हमें क्या करना चाहिए क्या process हमारा होना चाहिए तो बहुत आगे की बात करने को कोई मतलब नहीं है chances ये हैं कि Monday या फिर Tuesday को आप एक notice expect कर सकते हो UPPSC से कि UPPCS prelims किस डेट पे हो रहा है अगर वो प्लान कर रहे हैं next कुस दिनों में कराने के लिए next कुस दिनों का मतलब यह नहीं होता कि मैं आठ बोल रहा हूं right मैं clearly categorically बोल ला हूँ तो मुझे misinterpret मत की देगा दूसरी चीज कि हम खाली हाथ नहीं बैठ सकते हैं जो time चला है जो scenario चल रहा है examination बहुत दूर मेरे साब से नहीं जाना चाहिए तो अगर मैं next three days की बात करूं है ना next just three days Friday, Saturday, Sunday की बात कर रहा हूँ मैं तो मैं फिर से बोलना हूँ बहुत categorically बोलना हूँ इस चीज को मुझे misinterpret मत कीजेगा हमें अगले तीन दिन आठ दिसंबर ही मान के preparation करना चाहिए कि 8 दिसंबर को prelims हो रहा है हम time waste करना effort नहीं कर सकते ठीक है आप जो भी plan करें जैसे भी plan करें आप 6 गंटे current affair पढ़ो कोई tough चीज पढ़ लो कोई easy चीज पढ़ लो उसके साथ उसका माइन नहीं रखा है अभी उस पर discussion नहीं हो रहा है लेकिन अगले तीन दिन should be bloody in war mode है ना वो war mode में जाईए आप तीन दिन में चीजों को brush up कीजिए जितना होसा कि जो protest कर रहे थे जो protest नहीं कर रहे थे there is no other way out हमें नहीं पता है क्या होने वाला है तो हमें इसी तरह से मान के चलना चाहिए कि 8 को हो रहा है मैं फिर से कह रहा हूँ उसका मतलब 8 को नहीं इसका मतलब यह नहीं कि 8 को ही हो रहा है और मुझे कुछ पता है मैं मतलब cryptic भासा में बोलना हूँ नहीं लेकिन chances यह हैं कि December में हो सक तो there are two dates which are possible, other than eight is 22 and 29, और मैं अपने साइट से बस ये बोल सकता हूँ, कि manifest कीजिये, कि December में हो, हाँ मैं ये मानूंगा कि जो समय वेस्ट हुआ है इतने लोगों का, आपको mentally आपने drain हुए हो, यतना आपको mentally torture किया गया है, उस वजए से आठ को नहीं होना चाहिए, मैं भी pray करूँगा, लेकिन कोशिश अपने साइट से commission ये करें, कि इन दोनों dates पे as early as possible लेने की कोशिश करें, क्योंकि उससे क्या होगा, कि बहुत धेर सारे लोगों काना समय बरबादनी होगा, बहुत साल, दो साल वैसे ही जा चु तो hopeful रही है, है न, hopeful रही है, लेकिन जो ये बात बोली है, मैंने अगले तीन दिन के लिए, तो मेरे साइट से यह है, आपका decision है कि आप क्या plan कर रखे हो अपने लिए वो अलग चीज है, लेकिन अभी war mode में जाने का समय है, तीन दिन, आप जितने भी notes बनायते हैं न, नम इस तरह से पता है कि मैं आर्ट को करवाना चाहता हूं, नहीं दोस्त, ऐसा कुछ नहीं है, मैं बस तीन दिन क्या करना चाहिए वो बता रहा हूं, बाकी आप सभी को बदाई हैं कि आपने ये प्रूफ कर दिया कि इस दुनिया में बहुत कुछ achievable है, बस साथ खड़े होने चाहते हो, so thank you for that और kudos for that, thank you for watching this video